कुरोना काल में जहां इंसान अपनों से मूह मोड़ रहा है और रोज ही मानवी समवेदनाओं के मरने की खबर आ रही है ऐसे में राजधानी में रहने वाला एक शक्स उम्मीद की किरण बन कर उभरा है कुरोना काल में किसी को मुसीबत में देख कर लोग जब नजरे फेर रहे होते हैं तो वहाँ ये सक्स एक मसीहा की तरह पहुँचता है और निस्वार्थ भाव से सेवा में जुढ जाता है हम जिस सक्स की बात कर रहे हैं उसका नाम है जावेद खान जो पेशे से एक आटो ड्राइवर है लेकिन कुरोना काल में उन्होंने दूसरों की मदद का जिम्मा अपने कंधों पर उठाया हुआ है इसके लिए उन्होंने अपनी रोजी रोटी का एक मात्र सहारा आटो को ही एम्बूलेंस में तबदील कर दिया है आपको बता दें कि जिसे भी मदद की जरूरत होती है जावेद उसे फ्री में अस्पताल तक पहुँचाने के लिए तयार रहते हैं देश में कुरोना कहर के बीच जहां कदम कदम पर जान को खत्रा है ऐसे में जावेद जिंदा दिली की मिशाल पेश करते हुए रोजाना अपना आटो एम्बूलेंस लेकर घर से निकलते हैं जरूरत मंदों को अस्पताल तक पहुँचाते हैं मरीजों को आटो में बिठाने से पहले वो उनका ऑक्सीजन लेवल भी चेक करते हैं और अगर जरूरत होती है तो वे उसे ऑक्सीजन भी लगाते हैं जावेद ने अपने आटो में ऑक्सीजन सपोर्ट की विवस्था कर रखी है ताकि अस्पताल ले जाते वक्त अगर रास्ते में ऑक्सीजन की जरूरत पड़े तो उसे आराम से ऑक्सीजन मिल सके इसके अलावा ऑक्सीजन लेवल चेक करने की भी विवस्था उन्होंने की ह कोरोना काल में जावेद जिस तरह से दूसरों की मदद कर रहे हैं समाज को उससे बहुत कुछ सीखने की जरूरत है जावेद के इस कदम से लोग उन्हें अब रियल हीरो के नाम से पुकारने लगे हैं जहन में जावेद खान और आप सबको जैसे मालूम है कि हमने विवस्ता करी है आटो को एमुलेंस बना नहीं वो उपवाले करहम हुआ कि आज पूरी हो चुकी है यह देख सकते हैं आप सेनेटाइजर और यह सिलेंडर लगा यह आक्सी मीटर सब लगा हुआ है इसके अंदर आक्सीन लगा हुआ है और यह गाली हमने एमुलेंस बना लिए अपनी आटो आज मेरा आटो पूरा कंप्लिट हो चुका है चोविस घंटे आप कभी भी फोन लगा सकते हैं मुझे यह आप दो सकते हैं अब यह एमुलेंस आटो आपको चोविस घंटे अब जब भी हो आपको एमुलेंस नहीं मिले तो आप मुझे फोन लगाएं यह देखिए पुरा वंदुपस करके राखा है हमने गाली कंदर यह अक्सीजन लगा लिया सिलेंडर और उरे मतार कंप्रीट कर लिया है यह सेरिटाइजर गाली को क्लीन करने के लिए जहिन